हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा I C I C I Prudential Bluechip Fund Direct Growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि I C I C I Prudential Bluechip Fund Direct Growth पिछले एक महीने, छह महीने, एक साल, तीन साल, पांच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एन ए वी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें मिनिमम एस I P amount आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे कि I C I C I Prudential Bluechip Fund Direct Growth के अंदर कौन कौन सा स्टॉक लिस्टेड है, क्योंकि किसी भी म्यूचुअल फंड को यदि आप समझना चाहते हैं तो इसकी जो होल्डिंग स्टॉक होल्डिंग है उसको आप यदि अच्छे से समझ गए तो फिर आपको I C I C I Prudential Bluechip Fund Direct Growth को समझने में लेट नहीं लगेगा। आपको उसी से क्लियर हो जाएगा कि आने वाला टाइम मेरा ये म्यूचुअल फंड किस तरीके से बिहेव करेगा। तो इसके बारे में कंप्लीट आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा। यदि आप हमारे चैनल पे इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो आपके लिए एक गुड न्यूज है कि मेरा एक और सेकंड चैनल है जो कि है टेक अजय कुमार के नाम से, जो कि आज के डेट में इसका अठारह हजार से भी प्लस सब्सक्राइबर हो चुका है और इसमें हमने काफी जो है इस तरीके से म्यूचुअल फंड का वीडियो बना करके रखा है। तो आप टेक अजय कुमार चैनल को भी विजिट करके सारा म्यूचुअल फंड का नॉलेज ले सकते हैं। तो चलिए हम लोग जो जिस पे आज कंप्लीट बात करने आए हैं उस पे बात करते हैं, जो कि I C I C I Prudential Bluechip Fund Direct Growth के बारे में। तो सबसे पहले इसमें हम लोग रिटर्न देखते हैं। तो पिछला एक महीने में जो रिटर्न दिया इसने वो दिया चार पॉइंट पाँच चार परसेंट का रिटर्न है। छह महीने में रिटर्न की बात कर लेते हैं तो छह महीने में बीस पॉइंट आठ पाँच परसेंट का रिटर्न है। एक साल में रिटर्न की बात कर लेते हैं तो एक साल में पैंतीस पॉइंट छह दो परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो तीन साल में बीस पॉइंट तीन तीन परसेंट का रिटर्न है। पांच साल के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो पांच साल में जो रिटर्न है वो अठारह पॉइंट नौ आठ परसेंट का रिटर्न है। और एनुअल रिटर्न की यदि हम लोग बात कर लेते हैं तो एनुअल रिटर्न है सोलह पॉइंट चार चार परसेंट का। ये तो अभी हम लोगों ने सबसे पहले देखा इसका रिटर्न। अब हम लोग कुछ और इसमें बात कर लेते हैं इसकी बेसिक डिटेल्स का। जैसे कि आज के डेट में इसका एक एन ए वी का प्राइस है एक सौ एक रुपया तीन पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये five star rating mutual fund है। मिनिमम एस I P amount आप इसमें एक सौ रुपया का लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है सैंतालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस करोड़ का। अब मैं आपके साथ बात करूंगा कि यदि आप इस म्यूचुअल फंड में पांच हजार रुपया पर मंथ का एस I P करते तो पिछले एक साल, तीन साल, पांच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। तो बात करते हैं एक साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता साठ हजार रुपया, आपको मिलता इकहत्तर हजार सात सौ इक्यासी रुपया। तीन साल की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता एक लाख अस्सी हजार रुपया, आपको मिलता दो लाख अड़तालीस हजार पांच सौ पांच रुपया। पांच साल की बात कर लेते हैं तो पांच साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता तीन लाख रुपया, आपको मिलता पांच लाख बीस हजार पांच सौ अंठावन रुपया। तो यहाँ से एक चीज ये क्लियर देखने को मिल रहा है, यदि आप मंथली एस I P करेंगे तो इस म्यूचुअल फंड के अंदर तो आपका पैसा जो डबल होने में टाइम लग रहा है वो अप्रोक्स जो है छह साल का टाइम लग रहा है। यदि आप एस I P कर रहे हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर तो जो भी पैसा आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसका डबल होने में यहाँ पे छह साल का टाइम लग रहा है। यदि हम बात करें, यदि हम वन टाइम इसमें एक लाख रुपया का डाल दे, एक लाख रुपया डाल दे यदि हमारे पास बजट है, तो एक साल में जो आपका पैसा हो जाएगा एक लाख से वो हो जाएगा एक लाख पैंतीस हजार छह सौ बीस रुपया। तीन साल में आपका एक लाख रुपया हो जाएगा एक लाख चौहत्तर हजार दो सौ तीस रुपया और पांच साल में आपका एक लाख रुपया हो जाएगा दो लाख अड़तीस हजार चार सौ पैंतीस रुपया। तो यहाँ से दो चीज क्लियर हुआ, यदि आप मंथली एस I P कर रहे हैं तो आपका छह साल में पैसा डबल हो जाएगा, यदि आप वन टाइम पेमेंट कर रहे हैं तो आपका पैसा चार साल में यहाँ पे डबल हो रहा है। तो बात करें हम लोग किस पे करें, वन टाइम करें या फिर एस I P करें, तो डिपेंड करता है कि आपका बजट क्या है। यदि आपका बजट एक बार के देने के लायक हो तो आप वन टाइम कर सकते हैं। यदि आप मंथली किस कहीं पे जॉब कर रहे हैं, मंथली आपका पैसा आता है तो आप मंथली एस I P कर सकते हैं। अब हम लोग होल्डिंग की बात करते हैं जो कि मेन इंपॉर्टेंट रहता है किसी भी म्यूचुअल फंड के समझने के लिए। तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक है वो चौहत्तर स्टॉक लिस्टेड है, चौहत्तर। अगर हम इसमें टॉप टेन की बात कर लेते हैं तो टॉप टेन में पहला नाम आता है आई सी आई सी आई बैंक लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड जो कि एनर्जी के क्षेत्र पे है, लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड जो कि कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र पे है, इंफोसिस लिमिटेड जो कि टेक्नोलॉजी के क्षेत्र पे आता है, एक्सिस बैंक लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड जो कि कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र पे है, मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड जो कि ऑटोमोबाइल्स के क्षेत्र पे है, भारती एयरटेल लिमिटेड जो कि कम्युनिकेशन के क्षेत्र पे है, H D F C bank limited जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है और सन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रियल लिमिटेड जो कि हेल्थ केयर के क्षेत्र पे है। तो ऐसे हम लोग टॉप टेन स्टॉक डिस्कस किया। अब इसकी होल्डिंग एनालिसिस को समझते हैं हम लोग। तो इक्विटी पे है पंचानवे पॉइंट पांच परसेंट, कैश पे है चार पॉइंट एक परसेंट और डेबिट पे है जीरो पॉइंट फाइव परसेंट। यदि हम इस इक्विटी को सेक्टर वाइज समझते हैं तो फाइनेंशियल पे है बाईस पॉइंट नौ, एनर्जी पे है पंद्रह पॉइंट सात, कंस्ट्रक्शन पे है पंद्रह, अदर्स पे है चौदह, ऑटोमोबाइल्स पे है ग्यारह पॉइंट एक, टेक्नोलॉजी पे है दस पॉइंट तीन, हेल्थ केयर पे है पांच पॉइंट आठ और कंज्यूमर स्टेप्स पे है पांच पॉइंट तीन परसेंट। अब यदि एडवांस रेशियो की बात कर लेते हैं तो टॉप फाइव में तैंतीस number sorry top five thirty three percent है, top twenty sixty seven percent. P E ratio की बात कर लेते हैं तो पीई रेशियो है इक्कीस पॉइंट दो तीन परसेंट और पीबी रेशियो की बात कर लेते हैं तो पीबी रेशियो है तीन पॉइंट दो पांच परसेंट। मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की बात करें हम लोग तो फर्स्ट टाइम मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप इसमें एक सौ रुपया का कर सकते हैं, सेकेंड टाइम भी आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट एक सौ रुपया का कर सकते हैं, मिनिमम एस I P जो है आप इसमें एक सौ रुपया का कर सकते हैं। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर हम लोग बात कर लेते हैं तो एक साल में जो फंड रिटर्न है वो पैंतीस पॉइंट छह का है, तीन साल में बीस पॉइंट तीन का है, पांच साल में उन्नीस का है और एनुअल सोलह पॉइंट चार का है। वहीं इस कैटेगरी का एवरेज रिटर्न हम लोग देखें तो एक साल में बत्तीस पॉइंट छह है, तीन साल में पंद्रह पॉइंट नौ है, पांच साल में सोलह है, एनुअल डाटा अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ से एक चीज क्लियर क्या हुआ कि ये जो फंड रिटर्न है अपना कैटेगरी का जो एवरेज है उस रिटर्न से भी आपको फंड रिटर्न ज्यादा मिल रहा है, चाहे वो साल की बात करें, चाहे तीन साल की बात करें, चाहे पांच साल की बात करें। रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखें, एक साल में चालीसवें नंबर पे रैंक करता है, तीन साल में छठे नंबर पे रैंक करता है, पांच साल में पांचवें नंबर पे रैंक करता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इस पे इसके आसपास सिमिलर फंड्स का। तो इसके आसपास जो सिमिलर म्यूचुअल फंड है वो है Nippon India large cap fund direct growth, I C I C I Prudential blue chip fund direct growth, Edelweiss large cap fund direct growth, Bandhan large cap fund direct growth, Canara Robeco blue chip equity fund direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स है। अब हम लोग इसकी एक्सपेंसिव रेशियो, एग्जिट लोड और टैक्स की बात कर लेते हैं। तो इसका जो एक्सपेंसिव रेशियो है वो है zero point nine two percent का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालते हैं तो एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टैम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टैम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. इसका जो फंड मैनेजर है वो है अनिस, वैभव और शर्मिला। इसकी fund house and investment objects को देखते हैं तो I C I C I Prudential mutual fund total assets के रैंक पे इंडिया पे नंबर तीन नंबर पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है आज के डेट में छह लाख चौवालीस हजार सात सौ चौबीस करोड़ का। अब लोग कुछ इसमें बेसिक नॉलेज देखते हैं तो I C I C I Prudential blue chip equity fund जो कि लॉन्च किया गया है I C I C I Prudential mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। एस नरेन रजत चंदेक जो है करंट फंड मैनेजर है I C I C I Prudential blue chip fund direct growth का। इसका करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है छह लाख चवालीस हजार सात सौ चौबीस करोड़ का और लेटेस्ट एन ए वी एक सौ एक रुपया तीन पैसा का यहाँ पे देखा गया है। बात करते हैं I C I C I Prudential blue chip fund direct growth, काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। मिनिमम एस I P amount इसमें सेट किया गया है एक सौ रुपया का और मिनिमम लमसम भी इसमें सेट किया गया है एक सौ रुपया का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप एक साल के अंदर अपना पैसा ऐसा निकालते हैं तो एक परसेंट का एग्जिट लोड आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया I C I C I Prudential blue chip fund direct growth के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।